आज की इस वीडियो में टेक्स्ट कैटेगरी के अगेन कुछ फंक्शन के साथ आपके सामने फिर से हाजिर हूं। यहां पे आज हम लोग सीखेंगे रिप्लेस और सब्स्टिट्यूट बहुत ज्यादा यूज होता है, सब्स्टिट्यूट तो बहुत ही ज्यादा यूज होता है, है ना। तो इस फंक्शन की बारीकियां सीखेंगे, पहले कॉन्सेप्ट सीखेंगे, धीरे धीरे आगे चलेंगे, फिर इसके इंप्लीमेंटेशन की बात करेंगे। अब देखिए, सबसे पहला फंक्शन बात करता हूं रिप्लेस। नाम से क्या लग रहा है, रिप्लेस का मतलब होता है it is used to replace the part of text string within another text string. किसी एक टेक्स्ट स्ट्रिंग के अंदर से उसके कुछ हिस्से को बदल के कुछ और कर देना, ये किसका काम है? रिप्लेस। replace function के एग्जांपल को देखता हूं। यहां पे देखिए, इनका नाम है कनिका गुप्ता, बट ये नाम तब तक जब तक कि इनकी शादी नहीं हुई थी। अब इनकी शादी तय हो गई है शर्मा जी से, तय भी हुई और हो भी गई। अब इनका नाम क्या हो जाना चाहिए? कनिका शर्मा। लेकिन आ, मैं चूंकि मुझे रिप्लेस सिखाना है इसलिए सिखा रहा हूं, लेकिन आज के सिचुएशन में फिट नहीं बैठता है। रीजन है, अब लोग ये गुप्ता जी शर्मा जी नहीं बनेंगे, शर्मा जी गुप्त को गुप्ता जी बनना होगा। अब आप लोग देख रहे हैं नाम भी जुड़ता है तो ऐसे ही होता है। कनिका शर्मा नहीं होगा, वो जो शर्मा जी थे वो गुप्ता जी के साथ अटैच हो जाएंगे। ठीक है, चलिए अपने एग्जाम्पल पे आते हैं। यहां देखिए, कनिका गुप्ता को हमें करना है कनिका शर्मा, तो हम यहां पे पास कराएंगे रिप्लेस। रिप्लेस। अब ध्यान से देखिए चारों पैरामीटर। सबसे पहले आपसे क्या मांग रहा है? ओल्ड टेक्स्ट। किसको बदलना है? ओल्ड टेक्स्ट, ये रहा, इसे बदलना है। कॉमा स्टार्ट नंबर, कहां से बदलना शुरू करूं, कहां से बदलना शुरू करूं? तो कनिका गुप्ता जी से बदलना शुरू करूं ना, क्योंकि गुप्ता को शर्मा करना है। तो कनिका का तीन तीन छह, सातवें पे स्पेस, आठवें पे G, eight, comma number of character, कितने कैरेक्टर बदलना है, तो मैंने पास कर दिया गुप्ता जी में कितने हैं, पांच, कॉमा उसको बदल के क्या करना है, न्यू टेक्स्ट, तो मैंने यहां पे कर दिया, क्या हम लोग चाहते हैं शर्मा जी बना दें, शर्मा, एंटर। अब ये क्या बन गई, कनिका शर्मा। यहां देखिए, आपने ध्यान दिया हो तो हमने गुप्ता को बदल के शर्मा किया है, मतलब इस टेक्स्ट स्ट्रिंग के कुछ हिस्से को बदल के हमने कुछ और किया। ये काम होता है रिप्लेस का। मतलब रिप्लेस और सब्स्टिट्यूट की बात करो तो दोनों अलग अलग चीज है, है ना। तो ये कहानी हो गई हमारी रिप्लेस की। अब इसी रिप्लेस का एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। पहले इस एग्जाम्पल को देखता हूं मैं। यहां पे देखिए रिप्लेस ये कहना चाह रहा है, ये जो पार्ट आईडी है, इस पार्ट आईडी को मैं एक बार आउटपुट आप लोगों को पहले दिखा देना चाहता हूं, मैं आउटपुट कैसा चाहता हूं। ये जो है ना पार्ट आईडी, ये वाला, मैं चाहता हूं यहां पे पार्ट आईडी लिखे और इसके बीच में कोई कैरेक्टर जैसे आई एन जेड इसके बीच में ऐसे इंसर्ट हो जाए, ये चाहता हूं मैं। करके देखें, रिप्लेस से होता है, हो सकता है उसके अंदर। तो यहां पे देखिए हम पास करेंगे रिप्लेस, ओल्ड टेक्स्ट ले लिया, कॉमा स्टार्ट नंबर, क्या सिखाया, कहां से बदलना है, तो हमें एस एच एफ के एस पे पहुंचना होगा ना, पांचवें कैरेक्टर से बदलना। देखो ना I N Z S H F उसके बगल में लगा हुआ I N Z है ना, तो यहां पे हमें पहले एस पे पहुंचिए, एस कौन से पे है, तीन एक चार एक पांच, five, comma number of character, कितने कैरेक्टर बदलना है। अगर आप लोगों का अभी दिमाग चल रहा होगा, बहुत लोगों के आंसर में, मन में, जहन में आंसर चल रहा होगा कि यहां पे तीन होगा, थोड़ी देर के लिए आपकी बात मैं मान लेता हूं, तीन, पांचवें से बदलना है, तीन कैरेक्टर बदलना है, कॉमा उसकी जगह पे बदल के क्या करना है, I N Z, इस टाइप से ब्रैकेट बंद और एंटर, आंसर आएगा सत्यानाश। क्या किया हमने, हमने खुद पैर पे कुल्हाड़ी मारी अपनी। कैसे, एस एच एफ, एस पे पहुंच चुके थे और आपसे उसने मांगा नंबर ऑफ कैरेक्टर, आपने बोला तीन, तो बिल्कुल तो सही किया, उस आपने खुद बोला है एस एच एफ को बदल के I N Z कर दो, ऐसा मैं नहीं चाहता था। क्वेश्चन देखिए ध्यान से, एस एच एफ को बदल के I N Z नहीं करना था, एस एच एफ के रहते हुए वहां पर I N Z insert मारना था। यह हमारा अप्रोच गलत था। अब तीन अगर पास किया तो तीन कैरेक्टर बदलेगा, दो पास किया तो दो पास, दो कैरेक्टर बदलेगा, एक पास किया एक बदलेगा, अगर कुछ भी पास नहीं किया, जीरो पास किया तो कितना बदलेगा, कुछ भी बदलेगा। ये देखिए आपके सामने ये रहा आपका, ये अप्रोच था, ठीक है। और बस एक छोटा सा काम करेंगे, ये I N Z के आगे छोटा सा हाइफन लगा देंगे, ये लीजिए ऐसे, इस तरीके से हम रिप्लेस यूज करेंगे। अगर आपको कभी डेटा बीच में इन्वोक कराना हो, इंसर्ट कराना हो, तो आप पोजीशन में कुछ भी नहीं पास करोगे, जीरो पास करोगे, वहीं वहीं इंसर्ट कर देगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, यहां पे भी रिप्लेस ही करना है। रिप्लेस में कह रहा है ये at the rate star at the rate, इसको बदल के हाइफन कर देना है। तो ये तो सिंपल है, इसमें कुछ भी नहीं खास नहीं है। रिप्लेस ओल्ड टेक्स्ट ले लिया आपने, कॉमा स्टार्ट नंबर में क्या लेंगे, तीन दो पांच एक छह, छठे कैरेक्टर से बदलो, तीन कैरेक्टर बदल दो और बदल के हाइफन कर। अब सीखते हैं हम लोग सब्स्टिट्यूट का कॉन्सेप्ट, उसका बेसिक समझते हैं और बहुत काम का, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, बहुत डेटा क्लीनिंग में बहुत ज्यादा यूज होता है सब्स्टिट्यूट का, ठीक है। अभी पहले बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, आगे जैसे जैसे चलेंगे इसको और एक्सप्लोर करेंगे। अब देखिए सब्स्टिट्यूट का मतलब क्या होता है, जैसे इस टेक्स्ट स्ट्रिंग की बात करो ना, तो जो एग्जिस्टिंग टेक्स्ट है इसमें कुछ, उसको बदल के कुछ और कर देना।
एग्जिस्टिंग टेक्स्ट को बदल के कुछ और कर देना। जैसे कि मान के चलते यही चीज है मेरे, मेरे पास, अब मैं चाहता हूं इसमें जहां जहां हाइफन लगा हुआ है इस हाइफन को बदल के मैं कुछ और कर दूं या हाइफन हटा देना चाहता हूं। ये रिप्लेस के बस की बात नहीं है। ठीक, कैसे ढूंढने का कहां कहां पोजीशन पे, यहां पे बहुत सारे हाइफन लगे होते तो हम इस सिचुएशन में पास करेंगे सब्स्टिट्यूट। जैसे क्रिकेट मैच, फुटबॉल मैच में होता है ना, उसकी जगह पे कोई और, यहां पे भी उसकी जगह पे आएगा। देखो सब्स्टिट्यूट आप पास करो टेक्स्ट कॉमा, अब आपसे मांग रहा है ओल्ड टेक्स्ट, इसमें से किसको बदलना है, तो इसमें से हम लोगों को बदलना है हाइफन को। उस हाइफन को बदल के हम लोगों को क्या कर देना है, हमें उस हाइफन को बदल के क्या कर देना है, तो हमें उस हाइफन को बदल के मान के चलते हैं कॉमा, कुछ नहीं चाहिए मुझे, यहां नल कर देना है। ठीक, उससे अगला पैरामीटर एक और है, हम इसकी बात अभी नहीं कर रहे हैं, मैं वो चूंकि ऑप्शनल है तो उस पर मैं उतना ध्यान नहीं दे रहा हूं, अभी आगे बताऊंगा उसको। ब्रैकेट बंद किया तो जहां जहां हाइफन होगा उसको ये रिप्लेस कर दिया। देखिए अब हाइफन की कहानी खत्म। अब उसी बात पे फिर से आते हैं कि ये कॉमा लगने के बाद ये इंस्टेंस नंबर क्या था सर। अब आपका सवाल यहां पे होना चाहिए सर ये तो सारे खिलाड़ी बदल दिए, हमें सारे खिलाड़ी बदलना था या एक खिलाड़ी बदलना था, दो खिलाड़ी बदलना था, तीन खिलाड़ी बदलना था। ऐसे सिचुएशन में वो इंस्टेंस नंबर हमारा काम करेगा, ये वो करके देखते हैं। अब कॉमा लगाइए यहां पे इंस्टेंस नंबर की जगह पे, और अब आप बताइए उसको कि कौन से खिलाड़ी को बदलना है। मैंने पास किया टू, तो देखिए ये दूसरे खिलाड़ी को बदलेगा और पहले को छोड़ दिया। दस खिलाड़ी होते और आठवां पास करते तो आठवें को बदलता, सबको छोड़ देता। आ रहा है इसका समझ में कॉन्सेप्ट सब्स्टिट्यूट का, एक एग्जाम्पल के जरिए इसको और सीखते हैं। अब देखिए इसमें मैंने पास किया, मेरे पास ये देखिए है ना ओरिजिनल टेक्स्ट रखा है, ईस्टर्न रीजन, साउदर्न रीजन, मुझे जितने जगह रीजन है उसको बदल के मुझे जोन में कन्वर्ट करना है। Eastern zone, southern zone, western zone. ये कहानी रिप्लेस से तो बहुत टफ हो जाएगा। ईस्टर्न में मान के चलते छह कैरेक्टर तो साउदर्न में आठ कैरेक्टर, कैसे करेगा वो? ठीक, यहां पे पास करिए सब्स्टिट्यूट से, देखो कितना आसान हो जाएगा। सब्स्टिट्यूट पास किया, आपने टेक्स्ट पास किया, कॉमा ओल्ड टेक्स्ट, तो ओल्ड टेक्स्ट में पास कर दीजिए रीजन, ओल्ड टेक्स्ट को दे दीजिए रीजन, कॉमा न्यू टेक्स्ट तो कर दीजिए जोन, ब्रैकेट बंद, ब्रैकेट बंद। ये देखिए कितना सिंपल था ये। यही काम रिप्लेस से कितना प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता हमारे लिए। इस टाइप से हम सब्स्टिट्यूट यूज करेंगे। हम लोग टॉपिक में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे हम क्या करने वाले हैं, क्या ये हमने छोटे छोटे फंक्शन जो इंडिविजुअली सीखा है, अभी हमने लेफ्ट सीखा, राइट सीखा, मिड सीखा, कॉन्कैटिनेट सीखा, यही इतने तक काफी था या हम उसके साथ कुछ और मैनिपुलेशन, कुछ और उसको एक्सप्लोर करके कुछ और बनाना चाह रहे हैं, उसका एक झलक दिखा दे रहा हूं आप लोगों को। झलक ये दिखा रहा हूं कि मेरे पास ये टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट में से, ये टेक्स्ट है मेरे पास ना, इसमें से मैं चाहता हूं we want to extract name only, इसमें से सिर्फ नाम निकाल के लाइए। तो अब अब समस्या यहां पे इसमें कोई भी डेलिमीटर नहीं लगा हुआ है, तो यहां पे ऐसे सिचुएशन में कैसे मैं, मैं इसमें से निकाल के लेके आ रहा हूं, ये आपको थोड़ा आइडिया दे रहा हूं। ये भी अभी परफेक्ट तरीका नहीं है, परफेक्शन आगे आएगा, बट आपको थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूं, आपको भी ऐसे ही यूज करना होगा। करके दिखा दे रहा हूं, मनमोहन और मोबाइल नंबर। तो एक काम करते हैं, पहले निकाल लेते हैं लेंथ और मनमोहन साहब वाले का लेंथ। टोटल इसने गिन दिया ना, अठारह कैरेक्टर है इसमें। और अब मैं इसको बोलूं कि मनमोहन जी इसमें से टोटल दस कैरेक्टर को माइनस कर दो, बचा कितना अब आठ, और जो बच गया वो लेफ्ट से दिखा दो। तो यहां पे देखो मैं कैसे चलाऊंगा, इक्वल टू चलाऊंगा लेफ्ट, पास करूंगा टेक्स्ट, कॉमा जहां पे नंबर ऑफ कैरेक्टर मांग रहा है वहां पे पास करूंगा लेंथ, लेंथ पास किया, माइनस पास किया टेन। ऐसे ही हम लोग सीखेंगे आगे, एक के अंदर दूसरा, ठीक है। एंटर, ये देखिए आपके सामने नाम हाजिर है। ये बहुत बेसिक जुगाड़ किया है मैंने। अगर अभी मोबाइल नंबर आठ दस डिजिट का होता है, अगर कोई आईडी होता और वो किसी का आठ डिजिट होता, किसी का दस डिजिट, तो ये जो अभी हमने फंक्शन यूज किया है काम नहीं आता, उसके लिए कुछ और काम आता, वो भी सीखेंगे आगे चल के, ठीक है। अब आपसे मिलता हूं फिर अगले वीडियो में अगेन टेक्स्ट फंक्शन कैटेगरी के कुछ और बेहतरीन फंक्शन के साथ। Thank you. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो के पसंद आने पे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एडवांस एक्सेल, एसक्यूएल और अदर आईटी रिलेटेड टेक्नोलॉजी सीखने के लिए आप हमारे virtual classroom training session join कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you.